सत्ता का सेमीफाइनल माने जाने वाले राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे जैसे ही आए, एक शब्द बहुत ज़्यादा सुनाई पड़ रहा है, वो शब्द है गारंटी। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये कहा है कि उनकी गारंटी विकास की है और गारंटी के पूरा होने की भी गारंटी है। अब पूरे देश भर में गारंटी रथ चल रहे हैं जो मोदी सरकार की योजनाओं की गारंटी देते हैं। उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है और ऐसे में 500 गारंटी रथ पूरे उत्तर प्रदेश में चल रहे हैं इस समय, जो लोगों को अपनी योजनाओं का, सरकार की योजनाओं का लाभ लोगों को दे रहे हैं। इस समय हम हैं UP बीजेपी के ऑफिस में और यहाँ हम देख रहे हैं कि इस पर काम चल रहा है, क्योंकि मॉनिटरिंग खास तौर पर किसी भी ऐसे अभियान की सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और इस योजना की अगर हम बात करें, यानी विकसित भारत संकल्प यात्रा की, तो प्रदेश संयोजक सुभाष यदुवंश जी इस पूरी योजना की मॉनिटरिंग यहीं से कर रहे हैं। तो मोदी की गारंटी पूरी होने की गारंटी ले रहे हैं आप?
देखिए क्या है कि भारत के लोकतंत्र में ही नहीं, दुनिया के लोकतंत्र में ये एक अनुपम उदाहरण है कि जिस प्रकार ये यात्रा चल रही है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो 500 रथ सरकार के द्वारा चलाए गए हैं जो सारी ग्राम पंचायतों में, उत्तर प्रदेश की अट्ठावन हजार से ज़्यादा ग्राम पंचायतों में जाएंगे और वहां पर विभिन्न योजनाओं का लाभ जनता को वहीं जनता के द्वार पर लेकर के देने का काम करेंगे। जैसे कि हम लोगों ने कहा था पहले, आपने देखा होगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि जनता सरकार आपके द्वार, उसका ये अनुपम उदाहरण है कि जहां रथ जाता है वहां गांव के सारे लोग आते हैं और वहां पर जो पात्र होते हैं वहां स्टॉल लगी रहती है, जैसे कि जो है अपने सभी, जैसे कि उज्ज्वला योजना की स्टॉल लगी हुई है और उसके अलावा जो क्षय रोग से जो लोग पीड़ित हैं उनका परीक्षण किया जाता है, वहाँ स्वास्थ्य के कैंप लगाए जाते हैं, वहाँ पर जो नौजवानों को तमाम तरह के अवार्ड जो अपने अलग-अलग प्रतिभाएं हैं उनको दिया जाता है। तो 25 तरह की योजनाएं जो सरकार की हैं उनका लाभ वहीं पर जनता को गांव में ही दे दिया जा रहा है। संबंधित सारे अधिकारी जो है वहां पर उपस्थित रहते हैं। आयुष्मान कार्ड वहीं पर खड़े-खड़े हाथ में बना करके दे दिया जाता है। तो आप कल्पना करिए कि मुझे जितना पता है, मैं 25-26 साल से मैं सक्रिय राजनीति में हूं, तो इससे ज़्यादा बेहतर, इससे ज़्यादा अच्छा और क्या अभियान हो सकता है दुनिया।
लेकिन ये ये चुनाव से पहले सबसे बड़ा अभियान है, क्योंकि चुनावी वर्ष है, तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि जो लाभार्थी जिन्होंने विधानसभा चुनाव में और यूपी विधानसभा चुनाव में भी साथ दिया है, यानी अब लाभार्थियों की संख्या बढ़ेगी, लोगों तक पहुंच इस उद्देश्य से भी है।
देखिए क्या है कि भारतीय जनता पार्टी तीन सौ पैंसठ दिन 24 घंटे काम करती है, वो सिर्फ चुनाव के समय नहीं काम करती है। हमारे जो है नेता जो दुनिया के सबसे जो है लोकप्रिय नेता हैं माननीय नरेंद्र मोदी जी, उनके नेतृत्व में जो जन कल्याणकारी नीतियां हैं वो एक एक व्यक्ति को मिले, इस कारण से ये रथ वहां जा रहा है। और पहले भी हम लोग लाभार्थी के विभिन्न अभियान चलाते रहे हैं कि जो पात्र हैं उनको लाभार्थी में तब्दील करना है, यही तो सरकार का मूल उद्देश्य है। और संगठन का रोल इसमें जो है कि इस पूरे अभियान में हम जन भागीदारी को सुनिश्चित कर रहे हैं और जनता इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ मिले और यह जन आंदोलन में तब्दील हो सके, यही हम लोगों का काम है। संगठन का इतना ही काम है।
खासतौर पर अगर विपक्ष की बात करें और UP की बात करें तो पीडीए की बात समाजवादी पार्टी करती है। आपको लगता है कि ये एक इस तरह से एक नारा अगर वो देते हैं, यानी वंचितों की बात, लेकिन आप लोग सीधे वंचितों तक पहुंच रहे हैं, ये भी एक संदेश है कि करके दिखा रहे हैं आप।
देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया कि आ, आप ये पीडीए की तो बात मत करिए, अभी आपने देखा कि कैसे तीन राज्यों के चुनाव में पीडीए के विकट सब छटक गए और पीडीए पैदल हो गया। ये पैदल अभियान है इन सब लोगों का और ये सब अपने में ही ऐसे ऐसे बयान एक दूसरे को दे रहे हैं कि आप देखेंगे तो आपको हंसी आएगी और एक दूसरे की आलोचना कर रहे हैं, चाहे वो नीतीश कुमार हो, चाहे कमलनाथ हो, चाहे अखिलेश यादव हो। इनके पास कोई कॉन्क्रीट प्लान नहीं है जनता के लिए, नहीं, जनता ये सब जानती है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग और सरकार की योजनाओं को लेकर के लगातार सेवा हमको कार्य समझ करके और हम लगातार जनता तक अपनी योजनाओं में को पहुंचाने का काम करते हैं, वो अभी भी कर रहे हैं। और ये जो लोग आजकल, हम लोग नहीं, लोग कहते हैं, जैसे ही ये विकास रथ आता है लोग कहते हैं देखो मोदी के गारंटी वाली गाड़ी आ गई, मोदी ने हमको उज्ज्वला दिया, मोदी ने हमको शौचालय दिया, मोदी ने हमको इज्जत घर दिया, मोदी ने जो हमको आयुष्मान कार्ड दिया, मोदी ने हमको जो है मुद्रा लोन दिया, मोदी ने हमको डिजिटल इंडिया के माध्यम से दिया, मोदी ने कौशल विकास के माध्यम से हमारे बच्चे को जो प्रशिक्षित किया, मोदी ने हमको नौकरी दी, मोदी ने देखिए देश की शान पूरे दुनिया में बढ़ाई, मोदी जो है, मोदी मोदी तो मोदी के गारंटी की योजना दूर से देख करके ग्रामीण लोग कहते हैं ये देखो मोदी के गारंटी का रथ आ गया।
तो चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश में ये जो 500 रथ हैं ये कितने लोगों तक पहुंचेंगे? आपको लगता है कि बिल्कुल जन जन तक पहुंचने की
मैं आपको कल तक की बात, अभी आपने कल न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, आ, कल बड़ी खबर थी कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा लोगों तक पहुंच रहा है और कल तक आ, जो है वो 80 लाख लोगों से ज्यादा लोगों तक ये पहुंच गया है। रोज 500 जो ये रथ चल रहे हैं, 8000 से ज्यादा गांव में भी हम सब लोग पहुंच चुके हैं, शहरी क्षेत्रों में, वार्डों में भी लगातार पहुंच रहे हैं।
और 25 जनवरी तक चलने वाली इस यात्रा में उत्तर प्रदेश के सभी ग्राम पंचायतों में और उत्तर प्रदेश के सभी वार्डों में ये रथ जाएगा। और ध्यान दीजिए, ये रथ सिर्फ जाएगा नहीं, घर में से बुला करके लोगों को उनका आयुष्मान बनाएगा, उनको उज्ज्वला की योजना देगा, उनको जो है उनके उनका स्वास्थ्य परीक्षण करेगा, उनको जन औषधि से दवा देगा। मतलब ये वहीं दरवाजे पर आपके सरकार आपके द्वार का ये अनुपम उदाहरण है।
बिल्कुल, तो बीजेपी के बारे में कहा जाता है कि बीजेपी एक चुनाव के बाद दूसरे चुनाव की तैयारी शुरू कर देती है और ऐसे में ये तैयारी लोकसभा चुनाव से पहले है, यानी जो विकसित भारत संकल्प यात्रा है, विकसित भारत का संकल्प है और लोगों तक पहुंचने की बात है और ऐसे में जन जन तक ये रथ पहुंच रहा है, गारंटी वाला रथ और गारंटी लेकर के पहुंच रहा है। आप कुछ कह रहे हैं?
मैं तो बाकी लोगों से भी अपील करना चाहता हूं कि जो एनजीओज हैं और जो गैर सरकारी संस्थान हैं, जो धार्मिक संगठन हैं और भी जो लोग समाज जीवन में काम करते हैं, मैं सबसे ये अपील करना चाहता हूं कि वो रथ को देखें, जहां रथ पहुंच रहा है वो अपने गांव में, समाज में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वहां इकट्ठा करके लाएं और अगर वो पात्र हैं तो उनको योजनाओं का लाभ दिलवाएं।
बिल्कुल, योजनाओं का लाभ दिलवाएं। हम यहाँ से वहाँ तक देख पा रहे हैं कि इसका बाकायदा एक आंकड़ा तैयार किया जा रहा है, यानी सरकार की जो योजनाएं हैं उनका लाभ सभी ऐसे लोगों तक पहुंचे जिनको उसकी ज़रूरत है, इसके लिए ये यात्रा है। लेकिन इस यात्रा के बहाने एक बार फिर से ये कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री मोदी की गारंटी लोगों तक पहुंच रही है, यानी विकास की गारंटी है और विकास होगा इसकी भी गारंटी, जैसा उन्होंने कहा। फिलहाल विकसित भारत संकल्प यात्रा का अभियान जारी है। वीडियो जर्नलिस्ट संजय सिंह के साथ शिल्पी सेन, लखनऊ।